नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके अपने YouTube channel Mehra classes में। तो मध्य प्रदेश संविदा शिक्षक भर्ती के लिए नोटिफिकेशन आउट हुआ है और यदि आप इसमें इंटरेस्टेड है तो बिल्कुल आप इसमें आवेदन कर सकते हैं, जिसमें teaching and non teaching staff के लिए नोटिफिकेशन आउट हुआ है। और ख़ास बात यह है दोस्तों कि इसमें सिर्फ इंटरव्यू के आधार पर आपका सिलेक्शन होगा। सैलरी की बात करें तो सैलरी आपकी इक्कीस हज़ार दो सौ पचास से लेकर पैंतालीस हज़ार रुपये तक आपकी सैलरी रहेगी, लेकिन ये जॉब आपकी संविदा आधार पर रहेगी। तो इसकी जानकारी आज की वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं। तो दोस्तों चलते हैं हम आगे की ओर, और आगे बढ़ने से पहले आपसे रिक्वेस्ट जरूर करना चाहेंगे, यदि आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना और इसी तरीके से नोटिफिकेशन पहुंचती रहे तो बेल आइकन पर भी क्लिक कर लेना। तो हम चलते हैं आगे की ओर। तो जहां पर हम देख सकते हैं दोस्तों कि regional institute of edu education Bhopal, Shyamla hills Bhopal four six two zero zero two M P. Application form जो फॉर्मेट है वो आपको यहाँ पर बताया जा रहा है और इसकी जो लिंक है हमारे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। आप उसको डाउनलोड करना है, डाउनलोड करके इसको फिल करना है और जिस डेट में आपका इंटरव्यू होगा उसी डेट में इसको लेकर पहुंचना है, तभी आपका इंटरव्यू होगा। मतलब हमें ना तो ऑनलाइन मोड से फिल करना है ना ही कोई पोस्ट करना है, लेकिन जिस दिन आपका इंटरव्यू होगा उसी डेट में इसको फिल करने के बाद इसको लेकर पहुंचना है अपने डॉक्यूमेंट के साथ। तो ये आपका application form है, इसमें दिए गए जहाँ पे पोस्ट नेम दे रखी है, कैटेगरी कौन सी है, जेंडर, नेशनलिटी, then यहाँ पे कैंडिडेट्स नेम है, फिर इसके बाद मदर्स नेम है, फादर्स नेम है, फिर इसके बाद address of communication, latest passport photo, then pin code, mobile number और ईमेल आईडी। इसके बाद डेट ऑफ बर्थ हो गई, फिर इसके बाद आपका एरिया ऑफ स्पेशलाइजेशन क्या है, tenth twelfth graduation, post graduation, M Phil, P H D, NET J R F, NET S SLET, NET SLET है तो बिल्कुल आप इसमें भी कर सकते हैं। एडिशनल क्वालिफिकेशन क्या है, रिसर्च पब्लिकेशन आपने किया है तो बिल्कुल आप बता सकते हैं। साथ में इसमें एक्सपीरियंस भी पूछा है, यदि मतलब पूछा है यदि आपका कहीं भी मतलब आपका एक्सपीरियंस है तो बिल्कुल आप बता सकते हैं कहाँ से कहाँ तक है और कितने ड्यूरेशन का रहा है। तो ये सारी जानकारी इसमें पूछी गई है और आप इसको फिल करने के साथ जितने भी डॉक्यूमेंट्स इसमें लग रहे हैं वो आपको आ, जिस दिन इंटरव्यू होगा उस डेट में आपको पहुंचना। अब इंटरव्यू कब होगा वो हम नेक्स्ट नोटिफिकेशन जो फुल नोटिफिकेशन है उस पर हम आपको लेकर चलते हैं। तो दोस्तों चलते हैं हम आगे की ओर। तो यहाँ पर हम देख सकते हैं कि क्षेत्रीय शिक्षा संस्थान Shyamla hills Bhopal Madhya Pradesh four two four six two zero zero two, यहाँ पर आप देख सकते हैं साक्षात्कार के आधार पर ही आपका यहाँ पर सिलेक्शन होगा। और यहाँ पर देख सकते हैं कि संस्थान में निम्नलिखित संविदा परियोजना आधार पर शैक्षणिक गैर शैक्षणिक पदों पर अनुबंध हेतु प्रत्येक पद के सामने उल्लेखित समय एवं तिथि पर साक्षात्कार आयोजित करेगा। शैक्षणिक गैर शैक्षणिक पदों का कार्यकाल शैक्षणिक सत्र दो हज़ार चौबीस पच्चीस इकतीस तीन दो हज़ार पच्चीस तक या जब तक नियमित पदग्राही सेवा पर नहीं आ जाते, जो भी पहले हो तक रहेगा। मतलब यहाँ पे क्लियर लिखा है कि ये आपकी जो जॉब रहेगी इकतीस तीन दो हज़ार पच्चीस तक रहेगी, या फिर जब तक कोई नियमित शिक्षक यहाँ पे नहीं आ पाते नहीं आते जब तक आप वहाँ पर अपनी सेवा प्रदान कर सकते हैं। लेकिन जैसे ही वहाँ पर कोई परमानेंट टीचर आ जाता है तो वहाँ से आपको बाहर कर दिया जाएगा। और यहाँ पर ऐसी ही कुछ कंडीशन दी गई है। अब यहाँ पे हम बात करें तो पी जी टी जो टीचर है उनके लिए यहाँ पे पोस्ट दे रखी है। कॉमर्स में नंबर ऑफ पोस्ट है, कॉमर्स में दो पोस्ट है, इंग्लिश में दो, मैथ्स में एक और इकोनॉमिक्स में एक। इसी तरीके से पॉलिटिकल साइंस में, संस्कृत में एक एक है, होम साइंस में एक है, उर्दू में एक है, हिंदी में दो है, इंग्लिश में एक है। और मतलब यहाँ पे ये आप पी जी टी टीचर है और पी जी टी टीचर की जो आ, मतलब इंटरव्यू होगा वो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि बीस छः दो हज़ार चौबीस को होगा। और टाइमिंग यहाँ पे आपका क्लियरली लिखा हुआ है कि जो टाइमिंग है वो साढ़े नौ बजे से लेकर दस थर्टी तक के बीच में इंटरव्यू रहेगा। इसके बाद आपकी जो सैलरी है सत्ताईस हज़ार पाँच सौ इसमें सैलरी रहेगी। टी जी टी टीचर की हम बात करें तो यहाँ पे संस्कृत और होम साइंस उर्दू हिंदी के लिए एक एक पोस्ट है, यहाँ पर हिंदी के लिए दो पोस्ट है, मैथमेटिक्स में दो पोस्ट है। इनका जो इंटरव्यू होगा यहाँ पे आप देख सकते हैं कि इक्कीस का भी है यहाँ पे टी जी टी के लिए, सॉरी पी जी टी में, और टी जी टी के लिए चौबीस छः दो हज़ार चौबीस से स्टार्ट होगा, जिसमें वही साढ़े नौ बजे का टाइम है। और किसी किसी में यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ग्यारह बजे से लेकर बारह बजे तक आपका इसमें जो सैलरी रहेगी वो छब्बीस हज़ार दो सौ पचास, क्योंकि ये टी जी टी टीचर के लिए है। इसके बाद यहाँ पे हम देखें डब्ल्यू ई टी, इसके लिए जो आ, योगा है, रिटेल कोर्स है, कंप्यूटर साइंस होगा है, इसमें छः पोस्ट है, इसमें भी यहाँ पे एक पोस्ट है, यहाँ पे सात पोस्ट है। इसका जो इंटरव्यू रहेगा वो छब्बीस छः दो हज़ार चौबीस को होगा। टाइमिंग आप यहाँ पे देख सकते हैं सीधा सीधा मतलब चार बजे से लेकर पाँच पी एम, मतलब इवनिंग टाइम में रखा गया है इनका इंटरव्यू। इसके बाद यदि यहाँ पे प्री प्राइमरी टीचर की है तो यहाँ पे प्राइ तीन पोस्ट यहाँ पे देखने को मिल रही है। इनका जो इंटरव्यू है वो सात तारीख को रहेगा और इनकी जो टाइमिंग है साढ़े नौ बजे से लेकर साढ़े दस बजे तक और इक्कीस हज़ार दो सौ पचास रुपये इसमें सैलरी रहेगी। इसी के साथ प्री प्राइमरी टीचर जो P A C two two three point three five, इसकी जो सैलरी है वो पच्चीस हज़ार रुपये रहेगी। और मतलब इसमें नॉन टीचिंग और नॉन टीचिंग के लिए भी है। असिस्टेंट प्रोफेसर की हम बात करें तो असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए एजुकेशन, इकोनॉमिक्स, हिंदी और मैथ्स, जूलॉजी, बॉटनी के लिए भी यहाँ पर है। तो यहाँ पे पैंतालीस हज़ार सैलरी रहेगी, इसमें देखा गया बताया गया है। साथ में प्रोजेक्ट पोस्ट के लिए देख सकते हैं कि J R project sorry junior project fellow J P F दे में सात पोस्ट है। इनकी जो सैलरी है उनतीस हज़ार रुपये रहेगी, विदाउट नेट भी चलेगा इसमें इकतीस हज़ार इकतीस हज़ार, then with NET SET P H D जहाँ पे इकतीस हज़ार सैलरी रहेगी। मतलब असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए भी है, हिंदी, मैथ्स और जूलॉजी के लिए। इसके लिए यहाँ पे देखें नीचे तो system analyst, computer programmer, technical coordinate, network administration, engineer, इन सब की भी यहाँ पे वैकेंसी निकली हुई है। तो इसमें पैंतीस हज़ार रुपये सैलरी रहेगी, टाइमिंग यहाँ पे दे रखी है। और इसके बाद ये पद दे दिए गए हैं, ये पद बढ़ाया या घटाया भी जा सकता है। और इसके बाद जो क्वालिफिकेशन जो इंटरव्यू है वो सिर्फ ऑलरेडी आपको बता दिया है कि तीस चार दो हज़ार चौबीस पच्चीस तक रहेगा। इसके बाद परमानेंट कोई वहाँ पे टीचर आ जाएंगे तो फिर आपको वहाँ से निकाल दिया जाएगा। टीचर जो पी जी टी टीचर की जो क्वालिफिकेशन रखी गई है, जहाँ पे two years integrated post graduation M S C course of regional institute of education of N C E R T in the concern subject और master degree from the required university with at least fifty percent marks in concern subject and the aggregate, जिसमें बी एड भी आपसे मांगा गया है। बी एड भी यदि आपके पास है तो बिल्कुल आप इसमें अटैच कर सकते हैं। मतलब P G T T G T teacher के लिए बी एड कंपलसरी है। साथ में एम एस सी मतलब आपके पास है पोस्ट ग्रेजुएशन, तो उसमें कम से कम पचास परसेंट तो होना ज़रूरी है। इसके बाद आपके पास थोड़ा कंप्यूटर नॉलेज भी होना ज़रूरी है। एज लिमिट यहाँ पे देख सकते हैं forty years as one six two thousand twenty four, मतलब इससे ज़्यादा नहीं होना चाहिए एक छः दो हज़ार चौबीस तक। इसके बाद mode of selection walk and interview रहेगा। इसके बाद duration up to thirty four two thousand twenty five, मतलब तीस चार दो हज़ार चौबीस पच्चीस तक यहाँ पे आपका सेवा के लिए यहाँ पे दी गई है। बाकी यदि पी टीचर पहले से आ जाते हैं तो इसी तरीके से वहाँ से आपको निकाल दिया जाएगा, या फिर नहीं आते हैं तो आपकी जो सेवा है वो कंटिन्यू चलती रहेगी। इसी तरीके से यहाँ पे दिए गए हैं, सारी इन्फॉर्मेशन इस नोटिफिकेशन में बताई गई है। लगभग सात आठ पेज का है ये, आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन में इसको मतलब इसका लिंक मिलेगा, आप इसको डाउनलोड कर लेना है और अपने हिसाब से इसको रीड कर लेना है। और इसके बाद यदि आप इंटरेस्टेड है तो बिल्कुल आप इसमें जा सकते हैं। और ये इसका जो पता है वो हम आपको बता देते हैं कि आपको कहाँ पहुँचना है। श्यामला हिल्स रीजनल सबसे नीचे दे रखा है इसका। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो प्रिंसिपल है वो all eligible candidate are required to the bring filled application form along with recent passport size photograph affix on it all original documents at a set of self attested copy of marksheet, copy of caste certificate belonging to S C, S T, O B C category two is to be uh, produced at the time of interview in the principal of principal's office, Regional Institute of Education, Shyamla Hills, Bhopal four six two zero zero two M P। मतलब ये एड्रेस दे रखे हैं और जो फॉर्म दिए बताया गया है उसका आपको निकालना है, डाउनलोड करना है। डाउनलोड करने के बाद जिस दिन आपका इंटरव्यू होगा, जैसे हमने आपको डेट बताई है उसी डेट में फिल करके आपको सारे डॉक्यूमेंट्स ओरिजिनल लेकर आपको पहुंचना होगा सेल्फ अटेस्टेड के साथ। तो उम्मीद करते हैं कि सारी इन्फॉर्मेशन आप अच्छी तरीके से समझ गए होंगे। बाकी कुछ डाउट है तो हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं और दोनों जो पी डी एफ है बिल्कुल उनकी लिंक हमारे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, आप उसको डाउनलोड कर सकते हैं। तो आज के लिए बस इतना ही है दोस्तों, फिर से मिलेंगे नई वीडियो नए टॉपिक के साथ। जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।